हेलो एवरिवन वेलकम टो माई चैनल देखें फ्रेंड्स आज मैं आपको ये राउंड शेप में फ्लावर वाला ये देखें डोर मेट बनाना सिखाऊंगी ये देखें फ्रेंड्स नजदिक से देखें बहुत सुन्दर इसकी लुक है तो फ्रेंड्स आज हम इसको पुराने चुन्नी से बनाएंगे आप पुराने चुन्नी और साड़ी से इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हो तो फ्रेंड्स डिजाइन अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए चैनल पे नई आई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस क कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो चलते हैं डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं यह देखिए इसके लिए फ्रेंड्स मैंने आठ नंबर की नीडल्स का मैंने इसमें यूज किया है और यह देखिए इतनी चोड़ी- यह वाला बेस कलर रखो यह कली हमने दूसरे कलर हम लगाएंगे उसकी डालेंगे यह जो कलर है जो बीच में यह कली के बीच में जो आउटलाइन है और यह उपर का जो यह फ्लावर बना हुआ है इस कलर से हम फंदे डालेंगे तो मैं यह बेस कलर यह कलर लेंगे तो इस से हम यह पपे एक note लगा लेंगे यह दो देखिए एक note लगा लेंगे सिंपल और इसमें ऐसे हम फंदे डालेंगे यह beginners के लिए बता रहे हैँ friends में जिसको डालना आता है वो आप अपने हिसाब से डाल लीजिए यह देखिए ऐसे हम इसमें फंदे डालेंगे है paragraph बहुती ईजी बनातिस फन्द400 को दाल कि आप इसको बड़ा बनाना चाहिए उतना बड़ा बना सकते हो 40 फन्द को इसको बना सकते हो मैं 32 फन्द का बनाओंगो फिर मैं फंदे डाल लेती हूं फिर हम आगे का डिजाइन स्टार्ट करेंगे यह देखिए 32 फंदे फ्रेंड्स मैं ने इसमें डाल लिए हैं 32 फंदे अब हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट यह रो बेसिक रो है हम इसको ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेंगे यह देखिए सारे ही फंदे ऐसे बनाके दूसरी निडल में उतार लेके यह देखिए इस रोकों में ऐसे ही बनाके उल्टा-उल्टा और यह सारे ही फंदे में बना लूँगे यह देखिए एंड में आ गई हूं में बिल्कुल जिससे नोट लगाई थी इसको भी हम बना लेंगे यह देखिए बेसिक रो हमने फ्रेंड्स बनाके कम्प्लीट कर ली है अब हम इसमें अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे हम इसमें आपको ज एक, दो, तीन जबी इतनी बड़ी पट्टी फ्रेंड्स आपकी रह जाए तभी हम इसमें जॉइंट लगाएंगे यह देखिए दूसरी पट्टी लेंगे और इसके अंदर ऐसे रख देखेंगे यह देखिए यह होगे हमारे चार पांच छे इसको अंदर दबा लेंगे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा और सोला यह देखिए फ्रेंट्स सोला फंदे हमने बना लिए जितने भी फ्रेंट्स आप फंदे डालो हाफ फंदे आप उपर के लिए रख लीजिए यह हमारे पिछे सोला फंदे हमारे यह बच गई हैं तो अब मैं इसमें सैकेंड कलर इसमें मैं लगाऊंगी यह देखिए फ्रेंट्स मैंने लाइट का और डारक का कॉमिनेशन बनाया है यह देखिए इसको आप इसी के अंदर ऐसे लपेट लीजिए कोई भी आप इसमें कलर लगाऊ यह देखिए और यह फ्रेंट्स मैं चोदा फंदे मैं यह बनाऊंगे दो फंदे मैं पीछे छोड़ दूँगे सेकंड कलर हमने इसमें एड कर लिया है आपका कोई भी कलर हो आप इसको टू कलर में भी बना सकते हो फ्रेंट्स और मल्टी कलर में भी आप इसको बना सकते हो वो आपके अपनी च्वाइस है अलग अलग कली अलग अलग कलर से भी आप इसमें बना सकते हो भोुँआ सुंदर लगेगा यह देखिये ठीकट फंटे फ्रेंस समझोड़ लेंगे यही से व्स्रोड़ लेंगे यह से वापस उट जाएंगे यह देखिये जो बीच में सरकल है यह सरकल इन्हीं दो फंटो बंठ बंता है बीच में है भूँट सुंदर इसकी लुक आती से जो फंदाज इस कलर का दिखाई देगा हमने वैसे ही इसको बनाना है सीधे तरफ से हमें कोई चेंज नहीं करना यह देखिए अब हम इसको पटी को साइड कर देंगे उंगली पर ऐसे ले लीजे इसको और निचे से ऐसे क्रोस करके पटी को आगे लेके आएंगे जो भी आपका कलर हो और आगे के फंदे हम इससे बना देंगे द्यान से देखिए यह रो आपने हर बार ऐसे ही बनानी है छोटी छोटी चीजों का फ्रेंड्स आप द्यान रखोगे तो बहुत सुंदर बन के यह कंप्लीट होगा और बहुत सफाई के साथ किनारे वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे एक साइड से हम इस साइड से सीधा बनाएंगे और दूसरी साइड से बिना बनाया ऐसे ही उतारेंगे यह देखे फिर यहाँ पर फ्रेंड्स किनारे पर एक चैन सी बनती जाएगी यह दो देखे जो मेरे इसमें बनी हुई है बहुत सफाई के साथ यह बनेगा अब देखिए इस साइड से हम इसको ऐसे ही उतार लेंगे अब फ्रेंड्स हमारे यह थे 16 फंदे अब हम 14 फंदे बनाएंगे अभी हमारा चैक अगली राउंड में अगली रोह जब हम उतारेंगे तब हम स्टार्ट करेंगे कलर हमने इसमें एड कर लिया है इस कली को अब हम उपर की तरफ लेके आएंगे तो दो फंदे हम बनाएंगे अभी ज़ग चार फंदे हो जाएंगे फिर हमारा चैक स्टार्ट होगा यह देखिए इसको हम नीचे से ऐसे क्रोज करके यह दो फंदे हम इस कलर के बनादेंगे यह हमारे फ्रेंड्स पीछे चोदा फंदे ही रहेंगे तो हमने उपर की तरफ बढ़ाई हैं तो दो हम पीछे की तरफ छोड़ देंगे दो हमने पहले छोड़े थे दो हम इस बार छोड़ देंगे यह देखिए दो छोड़ दी यही से पलट लेंगे राइट साइड से फ्रेंड्स मैंने जो पहले बताई थी जो जैसा है इसको ऐसे ही उतारेंगे और जो जिस color का है वैसे ही बना के इस रोको मैं complete करूँगे यह देखिए इस side से मैंने इस रोको उतार लिया है अब देखिए दो-दो फंदे हमारे ये friends से कम होते जाएंगे अब देखिए दो-टेन-चार-पांच-छे-سाथ-आठ-णो-दस-ग्यारा-बारा और दो फंदे देखिए friends हम ये बना देंगे अब नीचे हमारे ये फंदे होगे, चार, दो हमने पिछले बार लिए थे, दो इस बार, तो ये दो फंदे जो पिछले बार लिए थे, इनको हम इस कलर में मना देंगे, ये देखिए, और बाकी के फंदे हम इसे कलर से बनाएंगे, चेक हमारा बनना कली का स्टार्ट हो गया है यह देखिए और दो फंदे हम फिर से इस बार पीछे छोड़ देंगे और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे राइट साइड से जो जैसा है मैं वैसा ही बना के कम्प्लीट करूँगे यह देखिए सीवे साइड से मैंने उस रो को कम्प्लीट कर लिया है आप देखिए दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो यह दस दस फंदे रहे गई फ्रेंडस हमारे दो फंदे हम फिर से इसमें एड कर लेंगे उपर की तरफ से यह देखिए यह फंदो का कलर हमने हर बार चेंज़ करना है यह देखिए फंदो का कलर फ्रेंडस इन ही का चेंज़ करना है जो हम उपर की तरफ बढ़ रहे हैं जहां से हमने अपना ये design बनाना start किया था यहीं तक, आगे के फंदे हम, यहां तक ही हमारे design के फंदे हैं, और यह हम उपर दो दो तरफ बढ़ते जाएंगे, बिल्कुल हम end तक आ जाएंगे, यहीं तक हम अपना change करेंगे color, यह पिछे के हम जो कली के फंदे हैं, यह हम ऐसे ही simple बनाएंगे, यह देखिए, फिर से एक बार देख लिए, friends, मेरी पट्टी छोटी हो गई, तो इसमें हम joint कैसे लगाएंगे, दूसरी पट्टी लेंगे, इसके अंदर रख के ऐसे roll करतेंगे, क्योंकि हम इसमें note नहीं लगातें, ऐसे ही बहुती easily हमारा joint इसमें लग ज देखिए, बस थोड़ा सा, जब तक यह अंदर नहीं जाएगा, यह देखिए, और दो फंदे हमने पिछे फिर से छोट दिए, और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे, राइट साइड से हम ऐसे ही बनाएंगे, और देखिए, friends, दो फंदे में अगली बार यह उपर बना जाएगा, नीचे हमारी यह सिंपल, यह फंदे हमारे दो दो करके खतम होते जाएंगे, तो मैं इसको यहां तक ले आती हूँ, कली को उपर तक, फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगे, सेम ऐसे ही हमने बनाना है, दो दो फंदे उपर की तरफ बढ़ेंगे, और अपना चे चेक हमारा उपर तक आ गया है, देखिए, इस तरह से इसकी लोक आएगी, तो यह लास्ट के भी फंदे मैं फ्रेंड्स आपको दिखा दूँ, ताकि बिगनर्स को कोई प्रोब्लम ना आए, यह देखिए, अब दो फंदे हमारे बच गए, यह देखिए, इनका भी हम कलर च चेंज करना है, नहीं तो हमारा डिजाइन खराब हो जाएगा, और यह आगे के जो फ्रेंड्स हमारे 16 फंदे हैं, इन ही में हम अपना कलर डालेंगे, पीछे आपने जो भी कलर लगाया है, वो आपने प्लेन बनाना है, और दो दो करके देखिए, हमारे सारे इस फंदे इस बार छोड़ देंगे, और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे, राइट साइड से फ्रेंड्स जो जैसा है, मैं वैसा ही बना के इस रो को कम्पलीट करूंगी, यह अगली रो से फिर में एक बार आपको फिर से दिखाऊंगी, यह देखिए फ्रेंड्स, इसको सिधा बन बिल्कुल उपर तक हमने कलर चेंज कर दिया है, यह देखिए, ऐसे ही हम 16 के 16 फंदों का कलर चेंज कर लेंगे, यह देखिए, यही तक फ्रेंड्स, आपका यह निशान आपको मिल जाएगा, यही तक आपने कलर चेंज करना है, आगे के जो फंदे दो दो करके हमने छोड रखे हैं, इस रो में हाफ कली फ्रेंड्स हमारी बन गई, इस रो में हम यह सारे ही फंदे बना लेंगे, यह जितने भी आपने फंदे लिये हैं अपने प्रोजेक्ट में, जब आपकी हाफ कली बन जाए, लास्ट में उपर तक हमारा कलर चला जाए, तब आपने यह सारे फंदे, लेकिन यह इसी कलर के बनाने फ्रेंड्स, जो सब से पहले हमने फंदे छोड़े थे, वो आपका कोई अब यह बनाएंगे, यह देखिए, यह दो फंदे अभी हम नहीं बनाएंगे, यह जब हमारी कली कंपलीट हो जाएगी, तब हम उसके बीच में जो आउटलाइन देंगे, तब बनाएंगे, यह देखिए, इसी की लोकाईसी, इस साइड़ से इस रोगों मैं पुरा उतार क मैं कंपलीट करूंगे, यह देखिए, फ्रेंड्स, कली हमारी हाफ बनके कंपलीट हो गई है, अब हम फिर से, अब तक हम उपर की तरफ आए थे, फ्रेंड्स, यह देखिए, यह कली हम बाहर की तरफ लेके आए थे, और अब हम इसको अंदर की तरफ लेके जाएंगे, यह यहां से तो कैसे करेंगे देखिए दो ग्रीन के हैं अंदर कर लेंगे और यह दो कलर हम दो फंदो का पालर चेंज करते गे वह एदेखिए लो इसको हम अंदर ले लेंगे अब फिर से हम अपने notion लासंदों का तेंज करेंगे यह देखिए ध्यान से देखिए थोड़ा सा इसमें चेंज आएगा जैसे हमने इसका end किया है ऐसे ही हमने इसकी starting करनी है उपर से जब हम नीचे आएंगे तो यह देखिए यहीं तक हम बनाएंगे और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे राइट साइड से मैं जो जैसा है वैसा ही बनाऊंगे यह देखिए फ्रेंड्स आपको दिखाई देगा अब यह फंदे हमारे यह वाले फंदे हमने यह रोग बना ली है अब देखिए जैसे दो हैं फिर चार हैं फिर छै आठ दस बारा चोदा सोला ऐसे ही यह फंदे हमारे अब बढ़ते जाएंगे तो देखिए एक बार और देख लीजिए दो थे हमारे यह अब हम नीचे की तरफ बढ़ेंगे यह देखिए दो हम इसमे और एड कर लेंगे और यह फंदे देखिए अपने आप यह दूसरा color आगया यह हम color change कर देंगे उपर हमारे दो थे दो इस बार होगे चार होगे ध्यान से देखिए यह हम अपनी कली में ऐसे ही check बनाएंगे यह देखिए आप देखिए फ्रेंड्स ये जो फन्दे हैं ये अब हमने इसमें एड़ करने हैं दो दो करके छोड़े थे नीचे से उपर से हम इसमें एड़ करेंगे तो इसी कलर से हम बनाएंगे ये दो फन्दे हमने इस बार एड़ कर लिए और हम यहीं से वापस से मुड़ जाएंगे जब हमने यहां से 2 दो फंदे छोड़े थे अब उपर से हम इस डिज आइन को उपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं तो यहां से हम इसमें एड़ कर लेंगे राइट साइड से जो जैसा है हम वैसा ही बनाएंगे तो friends देखे उपर से हम इसमें अगली बार हम छे ये ये दो फंदे इसमें एड़ कर लेंगे इनका color change कर देंगे दो फंदे एड़ कर लेंगे दो हम नीचे से और एड़ कर लेंगे उपर से नीचे की तरफ आएंगे और दो दो करके सारे ही फंदे हम इसमें एड़ कर लेंगे तो मैं ये बना लेती हूँ, सेम तरीका friends ऐसे ही बनाने का, तो आप भी बना लीजिए, मैं ये complete करके फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी, फिर इसके बाद हम ये वाला भी flower बनाएंगे, तो मैं पहले इसको complete करूँगी, बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाना है, आप confuse मत होना, बिल प्रोसेस है, ऐसे ही हमने बनाना है, ये देखे friends, ऐसी हमारी शेप आई है, उपर से नीचे की तरफ आ गई है, ये फंदे हमारे चोदा हो गई है, दो फंदे हम इस बार एड़ करेंगे, और दो फंदे ही हमारे ये लास्ट में बचे हुए है, तो आप एक बार लास्ट का देख लीजिए, कली और वो मुस्ट हमारी कम्पलीट हो गई है, यह मैंने चुन्नी में ज्वाइंट लगाया था भी, ज्वाइंट हमारा लग गया, अगर आपका ये बैक साइड में, बाद में आप इनको ऐसे काट देजिए, ज्वाइंट हमारा पक्का हो गया है, ये दे देखिए, ये हमारे 14 फंदे हो गए, ये अब की बार हमें दो और इसमें एड करके, 16 फंदे हम इसमें एड कर लेंगे, ये देखिए, ये हमने एड कर लिए और आगे के हम इस कलर से बना लेंगे, ये देखिए, दो दो करके हमने सारे इफंदे इसमें एड़ कर लिए यह देखिए दो भी एड़ कर लेकि लास्ट के दो फंदे हमारे बचे हुए हैं इनको अभी हम नहीं बनाएंगे बाद में बनाएंगे यह देखिए इसको ऐसे ही उतारेंगे और सीधी साइड से फ्रेंट्स जो जैसा होगा हम वैसे ही बनाके इस रो को कम्प्लीट करेंगे यह देखिए friends कली हमारी पूरी हो गई है यह हमारे फ्लावर की शेप आई है तो अब हम इस फ्लावर को बनाएंगे friends यह देखिए इसको बनाएंगे अगर हम इसको नहीं बनाएंगे फ्रेंट्स तो हमारी किनारे खुले खुले नहीं बनेंगे कटोरी जैसी शेप आएगी और इसमें जोल पड़ जाएगा तो देखे कई बार कॉमेंट सातने कि मैं हमारे में जोल पड़ गया वो जोल इसी वज़े से पड़ता है फ्रेंट्स जैसे आपने वीडियो देख ली एंड नहीं देखा आप यह सोचते हो कली बनानी हमें आ गई हम बना लेंगे हम क्यों वीडियो देखें तो ये छोटी-छोटी चीजन जो हमारी miss हो जाती हैं friends उन से ही हमारा फिर सारी मैनत हमारी खराब हो जाती है तो यह देखिए आप narc Lu देजाइन कोई भी बनाओ लेकिन प्लीज आप एक बार वीडियो को और तक आराम से देखना फिर आप डिजाइन बनाना तो कोई भी आपको प्रोब्लम नहीं आएगी ये देखिए ये फ्रेंड्स हमारे 16 फंदे हैं तो हम अब 14 फंदे बनाएंगे दो फंदे हम छोड़ देंगे और यहीं से वापस मुड़ जाएंगे अब हम इसमें दो दो करके ये फंदे छोड़ेंगे ये फंदे अभी हमारे बचे हुए हैं यहीं से हम वापस मुड़ जाएंगे दो मैंने छोड़ दिये दो अगली बार छोड़ दूँगी दो दो करती हुई मैं उपर तक आ जाऊंगी फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगी ये देखिए लास्ट में दो चार फंदे बचे हुए हैं तो दो फंदे मैं इसमें ऐसे ही रखूंगी ये दो भी मैं लास्ट में छोड़ दूँगी ये देखिए दो दो करके सारे फंदे हमने छोड़ दिये हैं यह उपर का भी flower हमारा complete हो गया इसको ऐसे बनाने से इसमें जोल नहीं डलेगा यह देखिए अब हम क्या करेंगे यह देखिए जो कली के बीच में जो outline है यह वाली और यह जो उपर के दो-दो करके छोड़े हैं अब हम और यह जो green color के हैं अब हम और यह दो जो है यह सारे ही हम एक color के हम बना लेंगे इस रो में देखिए फस्ट वाला इसे उतार लेंगे और इस रोकों में नीचे तक बनाती हुई आऊंगे तो इस रोकों में यहां तक यह फंदे भी यहां तक मैं इसको ले आती हूँ यह देखे ग्रीन के भी मैंने इसी कलर में कनवर्ट कर दिये हैं देखे फ्रेंड्स इसमें आपको काफी गैप मिलेगा तो आप इसी कलर का ऐसे फंदा आया आप एक उठाए और यह देखे दो का एक कर दीजिए फिर से अगर आपको गैप लगे तो दूसरे फंदे को भी आप बनाने के लिए आप ऐसे इसमें उठा सकते हैं क्योंकि फ्रेंड्स कली के फंदे हमने कई बार बनाये थे और यह सबसे पहली हमने फंदे छोड़े थे यह देखे दोनों फंदों में हमने उठा लिया है बीच में से फंदा यह देखे अब हमारा यह बिल्कुल एकवल हो गया है और इस साइड से इसको ऐसे ही उतार लेजिए और यह हम बना लेगे इस साइड से मैं इस रों को उपर तक लेके जाऊंगी बनाती हूँ यह देखे फ्रेंड्स यह वाली कली और यह वाला फ्लावर कम्प्लीट हो गया है बिल्कुल आप देखे अगर आपको फ्रेंड्स पूरे में इसी कलर को यूज करना है second flower भी आपने इसी color का बनाना है तो आप यही color लगा लीजिए और अगर आपको multi color में बनाना है तो आप दूसरा color आप यह लगाओ चाहिए कोई और लगाओ कैसे लगाएंगे मैं दूसरी के लिगी starting करके आपको देऊंगी यह देखे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा और यह सोला सोला फंदे हमने बना लिए अगर यही color लगाना है तो यह हमारा उपर ही है आप यह लगा लीजिए अब मेरे पास यह देखिए दूसरी चुन्नी है आपके पास multi color की साड़ी हो फ्रेंड्स आप तो उसको भी आप इसमें लगा सकते हो और यह जो अंदर है हमारा यह छोटे छोटे हैं आप इनको काट दीजिए सीजर से क्योंकि जोइंट हमारा पका हो गया है तो बैक साड़ से भी बहुत सफाई के साथ यह बनेगा और यह आगे के फ्रेंड्स 16 फंदे हमारे बज़ गए 32 फंदे थे और यह देखिए 14 फंदे मैं रेड से बना दूँगी दूसरी कली की स्टार्टिंग हो गई हमारी जो सबसे पहले फ्रेंड्स हमने बेसिक रो बनाई थी जो सेकंड रो में हमने अपने कलर सेट किये थे यह वो वाली रो है यह देखिए दो फंदे हम पीछे छोड़ देंगे यह हम एंड में बनाएंगे जो की अभी हमने इसमें बनाए है यह देखिए राइट साइड से इस रो को मैं ऐसे ही उतार के कंप्लीट करूँगे यह देखिए फ्रेंड सेकंड कलर हमने इसमें एड कर दिया है अब हमें क्या करना है इस रो में हम 14 फंदे बनाएंगे और यह दो फंदे हम रेड कलर से बना लेंगे अभी हम इसमें चेक स्टार्ट नहीं करेंगे दो फंदे हम इसमें एड करेंगे और दो हम पीछे छोड़ देंगे अगली बार फिर हम दो पीछे छोड़ देंगे तो तो हम हर बार ही छोड़ देंगे और ये जो दो फंदे छोड़ेंगे अगली बार ये दो और इसमें एड़ करेंगे ये हमारे red हो जाएंगे और ये फंदे जो अब हम इस row में हम उतार के red करेंगे वो हमारे base color के हो जाएंगे हम यहां से फिर अपना check start कर देंगे जैसे कि हमने यहां नीचे से किया था तो same process है जैसे ये बनाई है ऐसे ही कली आपने ये बनानी है तो देखे friends बहुत सुन्दर इसकी लुकाएगे और बहुत सुन्दर ये बनके complete होगा तो आप एक बार इसको जरूर ट्राई करना और मुझे comment करके जरूर बताईए आपको एडिजाइन कैसा लगा तो friends डिजाइन पसंद आया हो तो please इसे like कर लीजिए चैनल पे नए हो तो subscribe कर लीजिए बैल आइकन को press कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले आप उसे miss ना करो तो मिलते हैं friends नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थैंक यू